हेलो दोस्तों, नमस्कार। आपके अपने YouTube channel RKM tech info पर एक और नए वीडियो पर आपका हार्दिक स्वागत है। साथ ही इस वीडियो में बात करने वाले kanishth anudeshak Bharti परीक्षा 2024 के बारे में। इसके लिए आपके लिए एक महत्वपूर्ण अपडेट और दिशा निर्देश है जो जो rajasthan कर्मचारी चयन बोर्ड द्वारा जारी किए गए हैं, उनको आपको ध्यानपूर्वक अध्ययन करना और उनके अनुपालना करते हुए आपको परीक्षा में जाना है। तो साथियों, अपन एक एक करके बात करते हैं कौन से दिशा निर्देश जारी किए गए हैं, साथ ही परीक्षा तिथि कब है और इसकी परीक्षा की आपकी स्ट्रेटेजी क्या होनी चाहिए, इन सब के बारे में दोस्तों इस वीडियो में बताया जाएगा, इसलिए आप अंत तक बने रहे और kanishth anudeshak Bharti परीक्षा के साथ ही समस्त भर्तियों की जानकारी के लिए हमारे साथ जुड़ सकते हैं। आपको समस्त भर्तियों की जानकारी यहाँ पर मिलती रहेगी। चलो शुरू करते हैं इस वीडियो को। साथियों, rajasthan कर्मचारी चयन बोर्ड द्वारा kanishth anudeshak के विभिन्न ट्रेडों के लिए भर्ती परीक्षा का आयोजन करवाया जा रहा है। इसके लिए दोस्तों टाइम टेबल पहले जारी किया जा चुका है, उसी के अकॉर्डिंग अब आपकी भर्ती परीक्षा आयोजित करवाई जा रही है। इसके अंदर kanishth anudeshak कार्यशाला गणना एवं विज्ञान सीधी भर्ती परीक्षा 2024 की उन्नीस ग्यारह दो हज़ार चौबीस को मंगलवार को मॉर्निंग में आपको 10 बजे से लेकर 12 बजे तक ऑफलाइन परीक्षा होगी। इसी के साथ नंबर दो, kanishth anudeshak इलेक्ट्रिशियन सीधी भर्ती परीक्षा 2024 की उन्नीस ग्यारह दो हज़ार चौबीस को इवनिंग के अंदर आपकी तीन बजे से लेकर पाँच बजे तक ये भी ऑफलाइन एग्जाम होगा। इसी के साथ नंबर तीन, kanishth anudeshak अभियांत्रिक ड्राइंग सीधी भर्ती परीक्षा 2024 आपकी बीस ग्यारह दो हज़ार चौबीस को बुधवार को आयोजित होगी और ये भर्ती परीक्षा आपकी सुबह 10 बजे से लेकर 12 बजे के बीच आयोजित होगी और ये भर्ती परीक्षा भी ऑफलाइन होगी। साथ ही इसी के बाद अब नंबर चार, kanishth anudeshak फिटर सीधी भर्ती परीक्षा 2024 जो बीस ग्यारह दो हज़ार चौबीस को इवनिंग शिफ्ट में होगी, ये तीन बजे से लेकर पाँच बजे तक आयोजित करवाई जाएगी और ये भर्ती परीक्षा भी ऑफलाइन होने वाली है। साथ ही इसके लिए rajasthan कर्मचारी चयन बोर्ड द्वारा विशेष दिशा निर्देश जारी किए गए हैं, इसको आपको ध्यानपूर्वक अध्ययन करना है और इसकी अनुपालना भी करनी है। साथ ही सबसे पहले आपको ये सुनिश्चित कर लेना चाहिए कि बोर्ड द्वारा जो भर्ती परीक्षा का विज्ञापन निकाला था उसके अनुसार आपकी शैक्षणिक योग्यता और पात्रता कंप्लीट होनी चाहिए, इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है। साथ ही नंबर दो, यदि आपके पहचान पत्र में फोटो तीन साल से अधिक पुरानी हो चुकी है तो उसको अपडेट करवा लें, क्योंकि rajasthan कर्मचारी चयन बोर्ड द्वारा हाल ही में दोस्तों इसके लिए एक नोटिफिकेशन भी निकाला है और इससे पहले भी विभाग द्वारा बार बार इसके लिए अपडेट किया गया है कि आप अपने पहचान पत्र, जिसमें विशेषकर आधार कार्ड में आपके तीन साल से अधिक पुरानी फोटो है, तो उसको बायोमेट्रिक आप सत्यापन को अपडेट करवा लें, जिससे आगे बढ़ती परीक्षाओं के अंदर आपको किसी प्रकार की कोई दिक्कत ना हो। इसके लिए दोस्तों परीक्षा आयोजन के समय आपको परीक्षा में प्रवेश पत्र प्रिंट फोटो का मिलान आपके मूल पहचान पत्र की फोटो से हो सके तथा आपके प्रवेश पत्र के साथ कोई भी कठिनाई हो, यानी आप परीक्षा देने जाए जब आपको किसी प्रकार की कोई तकलीफ ना हो, इसलिए पहले से आप ये अपडेट करके रखें। और आपके मूल पहचान पत्र की फोटो के का आपके चेहरे और प्रवेश पत्र की फोटो से मिलान होना आवश्यक है, अन्यथा आपको परीक्षा केंद्र प्रवेश की अनुमति नहीं दी जाएगी। इसलिए आपकी नवीनतम फोटो होनी चाहिए। कई अभ्यर्थी ऐसे जिसकी दस दस पंद्रह पंद्रह साल की या बचपन की फोटो लगी हुई है, अभी तक भी उन्होंने अपडेट नहीं करवाया है, तो अब आप तुरंत प्रभाव से अपडेट कर लें, नहीं तो आगे आने वाली भर्ती परीक्षा में आपको कई कठिनाइयों का सामना करना पड़ सकता है। साथ ही नंबर तीन, अब साथ ही समस्त भर्ती परीक्षाओं के लिए ओएमआर सीट के अंदर पांच विकल्प दिए जाएंगे। जो प्रश्न पत्र में पांच विकल्प होंगे उसी के अनुसार आपके ओएमआर सीट में पांच विकल्प दिए जाएंगे। इसमें से चार प्रश्न चार प्रश्न के उत्तर से संबंधित होगा और पांचवा विकल्प ई ऑप्शन अनुत्तरित प्रश्न से संबंधित होगा। यानी आप भर्ती परीक्षा के अंदर परीक्षा देते समय इस चीज का आपको ध्यान रखना है। यदि आप उस प्रश्न का उत्तर आता है तो आपको ए बी सी डी के अंदर से दोस्तों आप ओएमआर सीट में गोला काला करना होगा। यदि आपको ये क्वेश्चन नहीं आता और आप इसका उत्तर अनुत्तरित करना चाहते हैं, ऑप्शन ई को गोला काला करना होगा। इसी के साथ अभ्यर्थी को इस बात का भी ध्यान रखना है, अभ्यर्थी को ओएमआर उत्तर पत्र पर संबंधित प्रश्न पत्र क्रमांक के लिए सही उत्तर निर्देशित करने हेतु A B C D E अर्थात पहले चार विकल्प से केवल एक ही विकल्प गोला नीला बाल पेंट से गहरा करना होगा। यानी जिसका उत्तर जो सही है उसी पे आपको गोला काला करना है। और यदि अभ्यर्थी इसका उत्तर नहीं देना चाहता है तो पांचवा विकल्प ई को गोला काला करना होगा। नंबर पांच, यदि और इसके साथ पांच विकल्पों से आपको गोला गहरा नहीं किया गया तो उस प्रश्न का एक बटा तीन अंक काटा जाएगा। इस बात का ध्यान रखें, आप कोई भी क्वेश्चन यदि खाली छोड़ते हैं तो उसका एक बटा तीन अंक काटा जाएगा, चाहे नेगेटिव मार्किंग हो या ना हो। यदि जितने प्रश्न पत्र आते हैं उसके 10% से अधिक गोले आप नहीं भरते हैं और खाली छोड़ के आ जाते हैं, यानी उसको क्वेश्चन को हल नहीं करते हैं, आपको उस भर्ती परीक्षा के लिए अयोग्य घोषित कर दिया जाएगा और आपकी ओएमआर सीट चेक नहीं की जाएगी। इस बात का ध्यान रखें, यानी आप कोई भी गोला नहीं भरते हैं तो एक बटा तीन अंक काटा जाएगा और दस परसेंट से अधिक खाली छोड़ते हैं तो आपकी ओएमआर सीट ही चेक नहीं की जाएगी। इस बात का ध्यान रखना है। नंबर सात, प्रत्येक प्रश्न के लिए आपको एक विकल्प गोला भरा है या नहीं, ये सुनिश्चित करने के लिए भी आपको इसके लिए अतिरिक्त दस मिनट का समय और दिया जाएगा। तो आप दस मिनट पहले जब लास्ट आपकी बेल बजे उससे पहले आप एक बार अपनी ओएमआर सीट को चेक कर ले, कोई गोला भरा है या नहीं भरा है ये आपको चेक करना है। और यदि नहीं भरा है और आपको क्वेश्चन नहीं आता तो ई ऑप्शन को आपको गोला काला करना है, इस चीज़ का ध्यान रखना है। साथ ही नंबर आठ, उक्त परीक्षाओं में ई प्रवेश पत्र बोर्ड की website R S M S S B dot rajasthan dot G O dot in से आप डाउनलोड कर लेंगे। इसके लिए यथा समय आपको सूचित कर दिया जाएगा। यानी भर्ती परीक्षा के एग्जाम तिथि से सात दिन पूर्व आपको प्रवेश पत्र डाउनलोड करने की परमिशन दी जाती है और लिंक जारी कर दिया जाता है, वहां से आप अपना ई प्रवेश पत्र डाउनलोड कर सकते हैं। नंबर नौ, सोशल मीडिया पर किए जा रहे भ्रामक प्रचार प्रसारों से आपको बचना चाहिए और rajasthan कर्मचारी चयन बोर्ड की ऑफिशियल वेबसाइट का आपको नियमित रूप से अवलोकन करते रहना चाहिए। साथ ही दोस्तों, परीक्षा केंद्र पर नकल की रोकथाम के लिए बहुत ही प्रभावी उपाय किए गए हैं। तो आप किसी भी जालसाज नकल करने या ऐसे गिरोह से या किसी से ऐसे संपर्क न रखें, नहीं किसी के बहकावे में आए जो आपको कहे कि मैं भर्ती परीक्षा पास करवा दूंगा। यदि दोस्तों ऐसा करता पाया जाता है तो उसके खिलाफ rajasthan सार्वजनिक परीक्षा अधिनियम 2023 के अनुसार 10 लाख से लेकर 10 करोड़ रुपए तक आर्थिक दंड और 10 वर्ष तक का आजीवन कारावास की सजा का प्रावधान है। इसी के साथ कठोर दंडात्मक कानूनी कार्रवाई की जाएगी और आगे की समस्त भर्तियों के लिए आपको डेफर भी किया जा सकता है। तो इस बात का आपको विशेष ध्यान रखना है और rajasthan कर्मचारी चयन बोर्ड द्वारा जो दिशा निर्देश दिए गए उन्हीं की अनुपालना करते हुए आपको भर्ती परीक्षा का भर्ती परीक्षा में शामिल होना है, इन सब का ध्यान रखना है। साथ ही ये rajasthan कर्मचारी चयन बोर्ड द्वारा kanishth anudeshak के संबंध में महत्वपूर्ण अपडेट थी जो मैंने अपडेट कर दिया है। Junior Instructor Bharti परीक्षा में दोस्तों अब ज़्यादा समय बचा नहीं है, इसलिए आप नियमित रूप से इसकी तैयारी करते रहे। आपने बहुत अच्छी तरह से अब तक तैयारी की होगी, अब उसका आपको अधिक से अधिक रिवीजन करना है। रिवीजन के साथ ही आपको अधिक से अधिक डेमो टेस्ट देने हैं, जिससे आपकी तैयारी और निखर जाए और आपको आइडिया लग सके आपकी तैयारी कितनी हो गई है। तो आपके पास अब ये 20 दिन बहुत ही महत्वपूर्ण है, इसका आपको पूरी तरह से यूज करना है, क्योंकि इंटेलिजेंट अभ्यर्थियों की स्ट्रेटजी यही होती है, वह पहले धीरे धीरे करके पूरे कोर्स को करते हैं और कोर्स कंप्लीट होने के बाद जब एक से डेढ़ महीना बचता है उसमें अधिक से अधिक रिवीजन करते हैं, डेमो टेस्ट देते हैं, टेस्ट सीरीज ज्वाइन करते हैं, जिससे उनको त-, उनकी तैयारी का पूरा निचोड़ पता चल जाता है और जो कमी होती है उसको परीक्षा से पहले उसमें सुधार कर लेते हैं, जिससे उनको परीक्षा में किसी प्रकार की कोई प्रॉब्लम नहीं होती है और आसानी से वो पेपर को क्रैक कर पाते हैं। तो इसी रणनीति को आपको भी अपनाना है और भर्ती परीक्षा में सफल होना है। साथियों आगे भी इन भर्ती परीक्षाओं के संबंध में कोई भी अपडेट होगी तुरंत प्रभाव से हमारे यूट्यूब चैनल और टेलीग्राम ग्रुप rkmtechinfo पर मिलेगी। साथ ही आपको kanishth anudeshak के साथ ही समस्त भर्तियों की नवीनतम ताजा अपडेट के लिए हमारे साथ जुड़ सकते हैं। यहाँ पर आपको समस्त भर्तियों की संपूर्ण और सटीक जानकारी मिलती रहेगी। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।